हेलो प्यारे बच्चों, welcome back on my YouTube channel. बच्चों आज हम यहाँ पे हल करने वाले हैं कक्षा दस विषय सामाजिक विज्ञान की प्रश्न बैंक और भूगोल का पार्ट नंबर तीन, जिसका नाम क्या है, कृषि। इसके आज हम क्वेश्चन आंसर को हल करेंगे, जो कि प्रश्न बैंक के क्वेश्चन आंसर हैं, जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको इनको जरूर लिखना चाहिए और जरूर इनको याद करना चाहिए। अब देखिए, अगर आपने पहले पार्ट दूसरे पार्ट के अगर आपने क्वेश्चन आंसर नहीं देखे तो मैंने इसकी वीडियो बना दी है और इसके लिए प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट भी बना दी है प्रश्न बैंक की, तो आप वहां से भी उन वीडियोस को देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहला प्रश्न जो है वो है भारतीय जनसंख्या का मूल आधार क्या है, यानी कि भारत की जनसंख्या है वो अपनी जो जीविका है वो किससे चलाती है। तो अधिकतर जो जनसंख्या है पूरे तरीके से आधारित किस पर है, कृषि पर है। तो इसका आंसर क्या होगा, कृषि। तो आप इसका उत्तर नोट कर लेना, उत्तर क्या है, कृषि। तो फर्स्ट का तो आप आंसर नोट कर लोगे, ठीक है। भारत की जनसंख्या का मूल आधार क्या है, कृषि है। अब बात करते हैं यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन है, देखिए, देश के किन राज्यों में देश के किन राज्यों में चावल की दो या तीन फसलें ली जाती हैं। अब हम देखते हैं हमारे यहाँ पे देखिए चावल की जो फसल है सिर्फ एक ली जाती है, ठीक है, जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में उसको काट लेते हैं, यानी खरीफ फसल है चावल। लेकिन भारत का एक राज्य ऐसा भी है जहां पे यानी कि दो से तीन फसल का मतलब ये है कि पूरे साल क्या है, चावल की खेती होती रहती है। तो वो राज्य कौन सा है, तो आपको उसका नाम बताना है। तो उसका नाम क्या है, तो आप इसका उत्तर नोट कर लेना। इसका नाम है, उस राज्य का नाम है पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो चावल की दो या तीन फसलें जिस राज्य में ली जाती है उस राज्य का नाम क्या है, पश्चिम बंगाल है। क्लियर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, भारत का सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कौन सा है। भारत का सबसे ज्यादा जूट कौन से राज्य में उत्पादित होता है, बताइए। सबसे ज्यादा जो जूट है वो कौन से राज्य में उत्पादित होता है, तो इसका आंसर भी यही है, इसका आंसर आप नोट कर लेना, इसका आंसर भी ठीक है, इसका आंसर भी है पश्चिम बंगाल। याद रखना, ये सभी आंसर आप लिखते भी जाना, पश्चिम बंगाल, ठीक है। ओटी में भी ये क्वेश्चन आ जाता है और ये एक शब्द के उत्तर हैं, तो आप लोग कर लेना, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जूट का उत्पादन कहाँ पे होता है, पश्चिम बंगाल में होता है। और ये क्वेश्चन का आंसर तो आप कर ही लोगे। इसके बाद आते हैं हम थर्ड क्वेश्चन पे। इसका थर्ड क्वेश्चन क्या है, ये एक एक अंक वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, भूमि पर जनसंख्या का अधिक दबाव वाले क्षेत्र में कौन सी कृषि की जाती है। जहां पे जनसंख्या का दबाव क्या होता है, ज्यादा होता है। जनसंख्या का दबाव का मतलब ये है, देखिए जनसंख्या का दबाव का मतलब ये है जहां पे क्या है, जनसंख्या बहुत ज्यादा हो, कृषि बहुत कम हो, ठीक है। तो ऐसे क्षेत्रों में जो कृषि की जाती है वो कौन सी की जाती है, तो ऐसे क्षेत्रों में जो कृषि की जाती है वो की जाती है गहन कृषि, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, गहन कृषि। आप नोट कर लेना, उत्तर क्या होगा? गहन कृषि। याद रखेंगे हम, ठीक है। जनसंख्या जहां पे ज्यादा होती है और क्षेत्र कैसा होता है, कम होता है, खेती कम होती है, तो वहां पे जो कृषि की जाती है वो कौन सी की जाती है? गहन कृषि की जाती है। याद कर लोगे। इसके बाद इसका लास्ट क्वेश्चन है, एक नंबर वाले क्वेश्चन का क्या है, उस फसल, देखिए क्या है, उस फसल का नाम बताइए जो उत्तर भारत में खरीफ फसल और दक्षिण भारत में कौन सी है? उत्तर भारत में खरीफ फसल और दक्षिण भारत में है वो रबी फसल, ठीक है। याद रखना है कि उत्तर भारत उत्तर भारत में तो हम उसे कौन सी फसल मानते हैं? खरीफ फसल मानते हैं, लेकिन दक्षिण भारत में वो क्या है, एक रबी फसल के रूप में उपयोग होती है। तो उस फसल का नाम है क्या? तिल, ठीक है। उत्तर नोट कर लेना आप। ये लीजिए, मैं रेड पेन से लिख रहा हूँ लास्ट में, इसीलिए, ठीक है। उत्तर क्या है? तिल। तो सभी उत्तर आप नोट कर लोगे इनको। अब चलते हैं हम दो नंबर के अंकों की। इसकी दो नंबर का पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है दो नंबर में, गहन जीविका कृषि की दो विशेषताएं लिखिए। अब सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि गहन जीविका कृषि क्या होती है, ठीक है। तो गहन जीविका कृषि में आपको बता दूं कि गहन जीविका कृषि का मतलब ये होता है कि ऐसा क्षेत्र, जैसे मान के चलो ये एक क्षेत्र है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, जनसंख्या बहुत ज्यादा है, जनसंख्या क्या है, बहुत ज्यादा है, और लेकिन कृषि योग्य जो खेती है, जो कृषि योग्य जो जगह है वो बहुत कम है, ठीक है। तो ऐसे स्थान पे जो जो कृषि की जाती है उसे क्या बोला जाता है, गहन कृषि बोला जाता है। ध्यान रखना, जनसंख्या बहुत ज्यादा है और कृषि योग्य जो जमीन है वो बहुत कम है, ठीक है। तो अब यहाँ पे उत्पादन बहुत ज्यादा करना है क्योंकि लोगों के पास क्या है, कृषि बहुत कम कम है, कृषि का क्षेत्र कैसा है, बहुत कम है, खेती छोटे छोटे खेत है, तो उसमें ज्यादा उत्पादन करने के लिए क्या करेंगे वो लोग, ज्यादा से ज्यादा रासायनिकों का प्रयोग करेंगे, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा खाद, अच्छे खाद का प्रयोग करेंगे, उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग करेंगे। तो इस प्रकार की जो खेती की जाती है छोटी जगहों पर और जनसंख्या बहुत ज्यादा होती है, तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है गहन जीविका कृषि। समझ में आ गया? तो पहली विशेषता आपको समझ में आ गई, ये खेती कहाँ पे की जाती है, जहां पे जनसंख्या का घनत्व तो ज्यादा होता है। क्लियर? तो पहला पॉइंट हम लिखते हैं, सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे उत्तर में विशेषताएं। सबसे पहली विशेषता क्या है, यह कृषि अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में की जाती है।
पहली बात समझ में आ गई, यह कृषि कहां पे की जाती है, जहां पे जनसंख्या बहुत ज्यादा होती है, पहली विशेषता ये, ठीक है। नंबर दो, दूसरी क्या है, क्षेत्र, कृषि क्षेत्र क्या है, बहुत ही कम है, तो यहां पे लिखेंगे कृषि क्षेत्र कम होने के कारण, कृषि क्षेत्र कम होने के कारण अधिक उत्पादन के लिए, अधिक उत्पादन लेने के लिए, अधिक उत्पादन लेने के लिए उन्नत बीज, ठीक है, रसायन रासायनिक खाद, ठीक है, तथा नई तकनीक का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग करते हैं। समझ में आ गई बात, ठीक है। दो पॉइंट आपको याद हो जाएंगे गहन जीविका कृषि। सबसे पहली बात हमने आपको बताई थी कि कृषि क्षेत्र यहाँ पे क्या है, कृषि अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में की जाती है। पहला पॉइंट याद हो जाएगा, जहां पे जनसंख्या ज्यादा होती है वहां पे गहन खेती की जाती है, ठीक है। दूसरा, कृषि क्षेत्र कम होने के कारण, कृषि क्षेत्र क्या होता है, कम होता है, खेत बहुत कम होते हैं, शहर ज्यादा होते हैं, ठीक है। अधिक उत्पादन पाने के लिए, अधिक उत्पादन लेने के लिए क्या करते हैं, अधिक उत्पादन के लिए क्या करते हैं, कम जगह में अधिक उत्पादन प्राप्त करना है तो क्या करेंगे, उन्नत बीज, रासायनिक खाद और नई तकनीक का प्रयोग करते हैं। दोनों विशेषताएं याद हो जाएंगी, गहन जीविका कृषि की दोनों विशेषताएं आपको समझ में आ गई, ठीक है, और इसके बारे में भी मैंने आपको समझा दिया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि की दो विशेषताएं लिखिए। सबसे पहले आपको क्या है, इस शब्द का मतलब पता होना चाहिए, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि क्या होती है, ठीक है। प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि क्या भी क्या है, ये कृषि का प्रकार है। और ये कृषि कैसे होती थी, जो पुराने जमाने के लोग थे, पहले जमाने में जो लोग थे वो व्यापार करने के लिए खेती तो करते नहीं थे, यानी जगह कैसे, उन्होंने क्या किया, खेती के लिए थोड़ी सी जगह इकट्ठी कर ली, थोड़ी सी जगह कर ली और इसी में क्या करने लगे, खेती करने लगे, ठीक है। और ये खेती कैसे करते थे वो, पुराने पहले ट्रैक्टर वगैरह तो चलते नहीं थे, ना ही हार्वेस्टिंग कोई मशीन नहीं चलती थी, क्या है, लकड़ी के हल बनते थे और पुरानी पद्धति के जो भी यंत्र थे, लकड़ी के हल, ठीक है, लकड़ी की जोतने की मशीन, ठीक है, और जो भी था उनसे करते थे, और कोई लेबर वगैरह कुछ नहीं लगाते थे। परिवार के सदस्य ही खेती करते थे, क्योंकि उनको कोई व्यापार तो करना नहीं था, सिर्फ जो कृषि होती थी उससे क्या करते थे, अपना भरण पोषण करते थे, यानी यानी अपनी जो दैनिक जरूरत थी उसको पूरा करते थे, व्यापार नहीं करते थे। समझ में आ गई बात। तो इस प्रकार की जो खेती करते थे पुराने लोग, उसी को क्या नाम दिया गया था, उसी का नाम है प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। समझ में आ गई बात आपको, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि क्या है। तो सबसे पहली बात इसमें लिखेंगे, यह कृषि कैसे की जाती थी, नंबर एक विशेषता में यह है जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है, टुकड़ों पर की जाती है, यानी बड़े बड़े खेत नहीं होते थे पहले, ठीक है। पहली बात समझ में आ गई, ये जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है। और दूसरा कैसे की जाती थी, नए ट्रैक्टर वगैरह तो थे नहीं, पुराने औजारों से। तो क्या है, नंबर दो लिखेंगे, इसमें पुराने औजार, पुराने औजार जैसे लकड़ी का हल, ठीक है, कुदाली, ठीक है, कुदाली और भी जो छो, छोटे छोटे थे, ठीक है, तथा हल प्रयोग किए जाते हैं। समझ में आ गई? दो बातें समझ में आ गई। सबसे पहले क्या है, जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है, और दूसरा पॉइंट क्या है, देखिए इसमें पुराने औजार, पुरानी पद्धति के औजार थे जैसे लकड़ी का हल, ठीक है, कुदाली और प्रयोग किए जाते थे। समझ में आ गई बात। आप तीसरा पॉइंट भी इसमें जोड़ सकते हो, इसमें परिवार के सदस्यों की हेल्प ली जाती थी, अगर आपको ऐड करना हो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। क्लियर, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? क्वेश्चन नंबर तीन है वाणिज्यिक कृषि की दो विशेषताएं लिखिए। सबसे पहले हमको वाणिज्यिक कृषि के बारे में फिर से पता करना है। देखो वाणिज्यिक कृषि क्या होती है कि वो फसलें, जब किसान जो फसलें जो करता है और वो सिर्फ अपने भरण पोषण के लिए नहीं, बाजार में बेचने के लिए करता है, यानी व्यापार करने के लिए करता है, उस खेती को क्या बोलते हैं, वाणिज्यिक कृषि बोलते हैं। समझ में आ गया आपको वाणिज्यिक कृषि क्या है कि किसान जब बाजार में बेचने के लिए जिन फसलों का उत्पादन करता है तो उस फसल को, उस कृषि को क्या नाम दिया गया है, वाणिज्यिक कृषि नाम दिया। अब वाणिज्यिक कृषि अगर वो बेचने के लिए कर रहा है तो सिंपल सी बात है कि उत्पादन वो बहुत ज्यादा से ज्यादा करना चाहेगा, क्या उत्पादन ज्यादा चाहिए उससे, ठीक है। उत्पादन ज्यादा करने के लिए क्या करना पड़ता है बताइए? एक तो खेत कैसे होने चाहिए, बड़े होने चाहिए, ठीक है, खेत बड़े होने चाहिए पहली बात तो, ठीक है। और दूसरी बात, उत्पादन ज्यादा करने के लिए क्या है, नई तकनीक का प्रयोग करना, ये विशेषता होंगी कि नहीं, ठीक है। तो व्यापार के लिए जो खेती की जाती है उसे वाणिज्यिक कृषि कहते हैं। चलो इसकी विशेषता लिखते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे। देखिए सबसे पहले इसका उत्तर, पहला उत्तर क्या होगा, इसका पहला उत्तर होगा यह कृषि किसान बाजार में बेचने के लिए उत्पादित करता है। पहली बात समझ में आ गई, इस फसल का उत्पादन किस लिए होता है? बाजार में बेचने के लिए। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा दूसरा पॉइंट क्या है, इसमें क्या होता है, जगह बहुत ज्यादा होती है या फिर जगह कम होती है, लेकिन प्रति प्रति हेक्टेयर उपज बहुत ज्यादा होनी चाहिए, यानी कि एक बीघा में बहुत ज्यादा उपज होनी चाहिए। ठीक है, तो इसमें क्या लिखेंगे, इसमें हम दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं, इसमें प्रति हेक्टेयर उपज बहुत अधिक रहती है। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया, क्योंकि उसे क्या करना है, व्यापार करना है। ये खेती वो अपने घर के लिए तो कर नहीं रहा, व्यापार के लिए, तो उत्पादन ज्यादा से ज्यादा चाहिए। ठीक है, तो इसलिए क्या है, इसमें प्रति हेक्टेयर उपज बहुत अधिक रहती है। ठीक है, तीसरा पॉइंट अधिक उत्पादन के लिए। ठीक है, तो आप तीनों पॉइंट लिख देना, अधिक उत्पादन के लिए आधुनिक तकनीकों का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गया, तीनों पॉइंट क्लियर हो गए। सबसे पहला पॉइंट एक बार और रिपीट कर रहा हूं। सबसे पहला पॉइंट वाणिज्यिक कृषि है। ठीक है, तो क्या है, बाजार में बेचने के लिए होती है, तो यह कृषि बाजार में बेचने के लिए उत्पादित होती है। पहला पॉइंट याद हो जाएगा, बाजार में बेचने के लिए। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है, इसमें प्रति हेक्टेयर उपज बहुत अधिक रहती है, यानी कि एक बीघा जमीन या फिर एक हेक्टेयर जो जमीन होगी उसमें ज्यादा से ज्यादा उत्पादन किसान प्राप्त करना चाहता है, जिससे वो ज्यादा से ज्यादा लाभ कमा सके। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया। और तीसरा पॉइंट, उत्पादन ज्यादा प्राप्त करने के लिए वो क्या क्या काम करता है, उत्पादन ज्यादा प्राप्त करने के लिए आधुनिक तकनीक। आधुनिक तकनीक का मतलब क्या होता है, रासायनिक खाद, ठीक है, उन्नत बीज, नई नई तरीके की जो तकनीक होती है उनका इस्तेमाल करता है जिससे ज्यादा उत्पादन प्राप्त करे। ठीक है, आधुनिक तकनीक का प्रयोग करता है। समझ में आ गई बात, तीनों पॉइंट याद हो जाएंगे। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, रोपड़ कृषि की दो विशेषता बतानी है आपको। ठीक है, रोपड़ कृषि की दो विशेषताएं। देखो रोपड़ कृषि भी एक तरीके से क्या है, व्यापारिक कृषि है। ठीक है, लेकिन रोपड़ कृषि में क्या होता है, रोपड़ कृषि का मतलब यह है कि जैसे अगर ये क्षेत्र है, मान के चलो कोई भी, ठीक है, ये खेत है और इसमें पूरे में पूरे खेत में सिर्फ एक ही फसल होगी। अगर गेहूं की फसल हो रही है तो पूरे में क्या होगा, पूरे में गेहूं की फसल होगी। समझ में आ गई। तो इस प्रकार की जो खेती होती है उसे क्या बोलते हैं, रोपड़ कृषि बोलते हैं। समझ में आ गया आपको। ठीक है, तो पहली विशेषता आपको समझ में आ गई। पहली विशेषता में हम उत्तर में लिखेंगे क्या, नंबर एक, इसके या फिर इस प्रकार की कृषि में कृषि में पूरे क्षेत्र में, पूरे कृषि क्षेत्र में एक ही प्रकार की फसल उगाई जाती है। ठीक है, पहला पॉइंट समझ में आ गया। और दूसरा पॉइंट क्या है, ये बड़े क्षेत्र में की जाती है। ठीक है, तो एक व्यापारिक फसल है। तो दूसरा पॉइंट लिखेंगे हम इसमें क्या, यह एक प्रकार की कौन सी है, वाणिज्यिक फसल है। कौन सी फसल है ये, वाणिज्यिक फसल। ठीक है, अगर और यहां तक बात समझ में आ गई, क्योंकि एक ही प्रकार की फसल उगा रहे हैं। उदाहरण के लिए आप बोल सकते हो, ठीक है, उदाहरण हम यहाँ पे लिखेंगे उदाहरण। तीसरे में हम उदाहरण लिख सकते हैं। उदाहरण क्या है, जैसे चाय की खेती होती है, ठीक है, कॉफी की खेती होती है। तो याद हो जाएगा इस तरीके से। तो ये सभी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। क्या होती है वाणिज्यिक कृषि की दो विशेषताएं, रोपड़ कृषि, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। अब जो लास्ट क्वेश्चन है इसका, अब उससे सॉल्व करते हैं, इसके बाद इस चैप्टर को। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन पे, रबी फसल और खरीफ फसल में अंतर ज्ञात कीजिए। अब देखिए आपको पता होना चाहिए खरीफ फसल और रबी फसल क्या होती है। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर मैं बता रहा हूँ। देखिए खरीफ फसल क्या होती है, खरीफ फसल वे फसलें होती हैं जो मानसून के आरंभ में, मानसून का आरंभ मतलब क्या है, जून जुलाई महीने में बोई जाती हैं। ठीक है, और रबी फसल कौन सी होती है, ये वे फसलें हैं जो सर्दी के आरंभ में यानी अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं। ठीक है, तो सर्दियों में बोई जाने वाली फसलों को क्या बोलते हैं, रबी फसल बोलते हैं। और जो खरीफ मानसून के महीने में जो फसलें बोई जाती हैं उसे क्या बोलते हैं, खरीफ फसल बोलते हैं। पहला पॉइंट समझ में आ गया आपको। तो अंतर में आपको ये लिखना है, पहला पॉइंट लिखना है क्या, खरीफ फसल में यह फसल अक्टूबर, यह फसल जून जुलाई में बोई जाती है, जून जुलाई में बोई जाती है। ठीक है, पहला पॉइंट। और रबी फसल कब बोई जाती है, अक्टूबर नवंबर में। तो आप इसमें लिख दीजिए इसका नंबर वन पॉइंट, यह फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है।
फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। खरीफ फसल जून जुलाई में बोई जाती है और रबी फसल कब बोई जाती है? अक्टूबर नवंबर में, ठीक है। अब आप इसमें उदाहरण भी लिख सकते हो। आपको पता है खरीफ फसल कौन सी होती है, जैसे धान है, मक्का है, ज्वार है, ठीक है। रबी फसल कौन सी होती है? गेहूं, चा गेहूं, ठीक है, चना, सरसों, ये सब, ठीक है। दूसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं नंबर दो, इस फसल के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, लिख लोगे, ठीक है। और इसमें क्या लिखोगे, इसमें इसमें कम पानी की आवश्यकता पड़ती है रबी फसल में, तो यहां पे लिखेंगे इसमें कम सिंचाई की आवश्यकता होती है, याद हो जाएगा ये, ठीक है। तीसरे पॉइंट में उदाहरण लिख देंगे। तीसरे पॉइंट में क्या करेंगे, उदाहरण लिख देंगे। उदाहरण कौन कौन से हैं आपको पता है, ये क्या है, ठीक है, चावल, ज्वार, ठीक है, और तिल, है कि नहीं, ठीक है। और इसके उदाहरण लिखेंगे, इसके उदाहरण कौन कौन से हो जाएंगे, इसके उदाहरण हो जाएंगे गेहूं, ठीक है, चना, सरसों, ठीक है। तो याद हो जाएंगे ये सभी आपको। तो इस तरीके से हम इस सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो इसी तरीके की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।